नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। आज हम कुछ Non-Traditional Derivatives के बारे में डिस्कस करेंगे, ये क्या होते हैं, क्लाइमेट फाइनेंस में इनका क्या रोल होता है और किस तरीके से इनको बिजनेसेस यूज करके अपनी जो प्रॉफिटेबिलिटी है उसको इंश्योर करते हैं और जो उन, उनकी बिजनेस रिलेटेड जो फाइनेंशियल रिस्क है उसको कम करते हैं। आइए देखते हैं। Derivatives, आप सबने कहीं ना कहीं सुने होंगे कि Derivatives होते हैं, ये स्टॉक मार्केट में काफ़ी एक फेमस वर्ड है ऑप्शन एंड Futures. तो आपने अभी आफ्टर कोविड जिस तरीके से फ्यूचर हमारे जो शेयर मार्केट्स उन्होंने परफॉर्मेंस दिया है उसको देख के काफ़ी सारा जो हमारा यूथ या फिर जो हमारा काफ़ी सारा जो क्राउड है इंडिया का वो शेयर मार्केट की तरफ एकदम से भागा है। तो उसमें आपने ये भी सुना होगा कि इसने Options या फ्यूचर में ट्रेडिंग करके लाखों रुपए कमा लिए हैं या फिर करोड़ों रुपए कमा लिए हैं। तो हम एक ब्रीफ में समझते हैं कि Options क्या होता है। Options या फ्यूचर ये दोनों एक ही है, बस ऑप्शन में आपके ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं होता है कि आपको जो अंडरलाइन असेट है उसकी डिलीवरी देनी है या फिर लेनी है। Futures में बस वो ऑब्लिगेशन रहता है कि आपको इधर डिलीवरी देनी पड़ेगी या लेनी पड़ेगी, डिपेंडिंग अपन आपने बाय किया है या फिर सेल किया है। तो Options और ये Futures मतलब Derivatives क्या होता है कि कोई भी एक अंडरलाइन असेट रहेगी, एज्यूमिंग हमारा आज हम एग्जांपल लेते हैं ऑयल का। अगर ऑयल हमारी अंडरलाइन असेट है तो मैं ये चाहता हूँ कि मेरे बिजनेस में सर्टेनिटी बनी रहे। मतलब अगर मैं बिजनेस कर रहा हूँ, एज्यूमिंग एविएशन मेरा बिजनेस है, तो अभी जो मेरा टिकट का प्राइस रहेगा उसमें ऑयल का बहुत बड़ा कंपोनेंट रहेगा, जैसे कि हम सब जानते ही हैं। तो अगर मैं मुझे मेरे आगे के फाइनेंशियल मॉडल बनाना है आगे के एक साल का, तो मुझे इस ऑयल की प्राइस को भी कंसिडर करना पड़ेगा क्योंकि सबसे बड़ा कंपोनेंट है ये। तो इसमें फ्लक्चुएशन आएंगे, क्यों आएंगे? क्योंकि बहुत सारे जियो जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स रहते हैं, डिमांड सप्लाई इक्वेशंस रहती है, तो उसमें जो अनसर्टेनिटी हो, होती है, हो सकता है कि ये ऑयल का प्राइस बढ़ जाएगा तो मुझे लॉस होगा एज ए एयरलाइन, और अगर ये कम हो गया तो मुझे बेनिफिट होगा, बट मुझे पता नहीं आगे क्या होने वाला है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं आज की डेट में इसका कोई भी Futures खरीद लेता हूँ कि देख मुझे आज हंड्रेड रुपीज़ पर लीटर में के रेट से अगर ये ऑयल मिल रहा है लेट एज्यूम, तो आगे आने वाले छः महीने तक मुझे आगे मतलब जो छः महीने के बाद जो मुझे चाहिए जितना क्वांटिटी का certain amount let's assume X litres मुझे चाहिए, तो मुझे भी सौ रुपये पर लीटर में ही चाहिए। भले ही छः महीने बाद उसकी प्राइस पचास रुपये हो जाए तो भी मैं सौ रुपये दूंगा, तो भले उसकी डेढ़ सौ हो जाए तो भी मैं सौ रुपये दूंगा। तो मैं इस तरीके का कॉन्टैक्ट कर लेता हूँ किसी के साथ। अब जो भी सामने वाली पार्टी एग्री करती है कि हाँ मैं इस तरीके की बेट लगाने के लिए रेडी हूँ, मतलब एक तरीके से ये शर्त ही है और कुछ नहीं है। तो इसमें बस एक एक पार्टी ये सोचती है कि आ, आने वाली टाइम में ऑयल का प्राइस बढ़ सकता है, इसलिए मैं अभी से उसको सिक्योर कर लेता हूँ उसका प्राइस। और जो सामने वाली पार्टी वो ये सोचती है कि आने वाले टाइम में ऑयल का प्राइस कम हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं दोनों speculation ही कर रहे हैं। तो इस तरीके से ये Derivatives काम करते हैं। अब इसमें हमको सीखने वाली बात क्या है कि अभी जो Derivatives यूज में है वो बेसिकली ऑयल के हैं या फिर हमारे पास जो है स्टॉक्स के हैं या कमोडिटीज के हैं। तो जनरली यही ट्रेडिशनल Derivatives होते हैं। पर आज हम जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो कुछ अनकन्वेंशनल या फिर Non-Traditional Derivatives के बारे में बात करेंगे। तो इसको एक बार हम थोड़ा थ्योरेटिकली समझ लेते हैं कि ये बेसिकली अंडरलाइन assets अपनी वैल्यू डिराइव करते हैं जैसा हमने अभी डिस्कस किया। They are often used to risk management, speculation and hedging. Obviously risk management करना मतलब अगर मैं मैं ये नहीं चाहता हूँ कि मेरा ऑयल का प्राइस बढ़ने से मेरा प्रॉफिट कम हो जाए, तो उसके लिए मैं risk management कर रहा हूँ, अभी से उसका एक तरीके से <clears throat> उसकी क्वांटिटी को लॉक कर रहा हूँ सर्टेन प्राइस में। Speculation, जो सामने वाला है जो, जो उसको बेच रहा है ऑब्वियसली speculation कर रहा है कि नहीं यार वो तो कम होने वाला है, मैं तो फ्यूचर में पैसा कमा लूँगा। हेजिंग, हेजिंग का मतलब ये होता है कि अब जैसे आज मेरे पास एक पोर्टफोलियो है सपोज एक करोड़ का, उस एक करोड़ के उस वन सी आर के पोर्टफोलियो में मेरे पास एज्यूमिंग आईटी इंडस्ट्री के शेयर्स हैं काफी सारे। अब क्या है कि अगर ये मार्केट, अगर ये जो आईटी इंडेक्स अगर वो बढ़ता है तो मुझे ऑब्वियसली प्रॉफिट होगा, वो कितना भी हो सकता है, one crore, one two crore, one point five crore, कितना भी हो सकता है। अगर ये गिरता है तो मुझे लॉस होगा, ये तो सिंपल सा मैथमेटिक्स है। अब मैं क्या करूँगा, इसको हेज करना, मैं चाहता हूँ कि अगर ये गिरे तो मुझे लॉस ना हो, तो इसके लिए मैं करूँगा एक तरीके का इंश्योरेंस ले लेता हूँ। किससे, जो भी वो इंश्योरेंस प्रोवाइड करने वाला हो, जो भी वो speculation करने के लिए रेडी हो, मैं उससे इंश्योरेंस खरीद रहा हूँ, मैं उससे उसका पुट खरीद लूंगा कि भाई अगर ये गिरेगा मैं तुझे एक सर्टेन प्रीमियम दे रहा हूँ, प्रीमियम वो सामने वाला पार्टी डिसाइड करेगा। जो अगर ए है जिसके पास अगर ये पोर्टफोलियो है तो बी वो इंश्योरेंस प्रोवाइड करेगा इसको, मतलब उसको पुट यह बेचेगा और ये खरीदेगा, पुट, उसको पुट बोलते हैं। तो ये जो बेचेगा ना, ये एक सर्टेन प्रीमियम इससे चार्ज करेगा ए से कि अगर सर्टेन पीरियड के लिए, लेट जो एक महीने के लिए, एक महीने तक अगर ये पोर्टफोलियो, सॉरी, अगर ये आईटी इंडेक्स वो उसकी रेफरेंस वैल्यू रहेगी, वो उसका अंडरलाइन असेट, अंडरलाइन वैल्यू रहेगी, अगर वो नहीं गिरता है तो ये प्रीमियम मैं रख लूंगा, अगर वो गिरता है तो जितना डिफरेंस आएगा उसका प्रॉफिट, जितना भी डिफरेंस रहेगा करंट वैल्यू में और उस एक महीने की लास्ट डेट में जितना भी डिफरेंस रहेगा इंडेक्स वैल्यू में, तो उतना डिफरेंस इस ए को एज अ प्रॉफिट चला जाएगा। तो मतलब ए का जितना अब इंडेक्स गिरा है तो उसका मेन जो पोर्टफोलियो था वो तो लॉस में आया, यहाँ तो लॉस आया उसको, पर उसने इसने यहाँ पे कमा लिया, यहाँ पे उसको कंपनसेट कर लिया, कैसे, इस इंश्योरेंस को प्राइस को पे करके। तो ये कुछ इस, इस प्रोसेस को हेजिंग बोलते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आया तो हम इसको किसी दिन और डिटेल में भी अच्छे से समझ लेंगे। बस आप ये समझ लीजिए कि अगर मेरे पास कोई बड़ा सा पोर्टफोलियो है या फिर कोई बड़ी सी मेरे पास असेट है, अगर मैं उसकी प्राइस फ्यूचर में ना गिरे उससे अगर बचाना चाहता हूँ तो मैं हेजिंग करता हूँ। तो यह बेसिकली Options जो होते हैं, Options और फ्यूचर में सिर्फ सिंपल सा डिफरेंस ये है कि Options में जो अंडरलाइन असेट रहती है उसकी डिलीवरी आपको नहीं देनी पड़ती, ये कंपलसरी नहीं है। आप चाहे तो बस आपका जो प्रीमियम आपने उसको पे किया था इनिशियली वो प्रीमियम आपका चला जाएगा पूरा। और Futures में ऐसा है कि आपका प्रीमियम तो जाएगा ही जाएगा, साथ ही साथ आपको उस अंडरलाइन असेट को डिलीवरी देनी ही पड़ेगी। अगर आपने कमिट किया है कि मैं एक हज़ार शेयर्स या फिर मैं मैं वन वन बैरल या फिर वन थाउजेंड बैरल ऑयल का आपने ट्रेडिंग करी है, तो आपको at the end of the delivery, मतलब जब वो उसका एक्सपायरी रहेगा उस टाइम आपको वन थाउजेंड शेयर या वन थाउजेंड बैरल ऑयल जो भी आपने कमिट किया है वो आपको डिलीवरी देना ही पड़ेगा। अब आप कहाँ से देंगे, आप उसकी मार्केट से खरीद के उसको डिलीवरी देंगे या फिर आप उसका जो भी डिफरेंस रहेगा कॉस्ट का वो दे देंगे उस टाइम पे करंट मार्केट प्राइस का।
तो ये बेसिक डिफरेंस था ऑपरेशन और Options और Futures में। अब जो ट्रेडिशनल Derivatives है, जैसे कि उसमें Energy Derivatives की हम बात करें तो उसमें ऑयल एंड गैस रहता है, तो ये काफ़ी जाना पहचाना नाम है। अब जो हमारा Non-Traditional है उसमें है जैसे Weather Derivatives. अब Weather Derivatives के अंदर तीन आते हैं, Rainfall, Frost और Water Derivatives. तो Rainfall Derivatives क्या होता है, जैसे कि जो हमारी एग्रीकल्चर फॉर्म्स होती है जो या फिर जो वाटर यूटिलिटीज होती है, ये इस तरीके के Derivatives को खरीद सकती है। अब Rainfall का एक पैटर्न होता है, जनरली हर साल में हर लोकेशन का कहीं ना कहीं एक पैटर्न फॉलो करती है। अगर उस पैटर्न के अकॉर्डिंग जो बिजनेसेस है वो अपना प्लानिंग करते हैं, अपनी जो रॉ मटेरियल प्रोडक्शन है या फिर रॉ मटेरियल की परचेस है उसको प्रिडिक्ट करते हैं। अगर वो उसको सिक्योर करना चाहते हैं तो हो सकता है कि इस साल जो रेन पैटर्न है वो अलग हो जाए, तो उनको बिजनेस में लॉस ना हो उसके लिए वो उसका Derivatives खरीद लेते हैं, जो भी उसको प्रोवाइड करने वाला रहता है उससे। इससे क्या होता है कि अगर वो पैटर्न फॉलो हुआ तो ठीक है, फिर तो उनको बिजनेस में प्रॉफिट होगा, बट अगर उनको वो पैटर्न फॉलो नहीं हुआ तो उस टाइम पे जो बिजनेस में लॉस होगा उसको मेकअप करने के लिए या फिर उसको कवर करने के लिए उस टाइम पे वो उनका जो Derivatives है वो काम आएगा, जैसे कि हमने ऑयल के केस में बात करी थी। सेकंड जो हमारा Frost डेरिवेटिव, ये बेसिकली उन कंट्रीज में होता है, यूरोपियन कंट्रीज में, जहाँ पे जहाँ पे ये इस तरीके के स्नोफॉल वगैरह ज़्यादा होता है, जो कि जो कि जो वहाँ की जो एग्रीकल्चर है उसको डिस्ट्रॉय कर देता है, या जो लोकल छोटी छोटी इंडस्ट्रीज है उनको डिस्ट्रॉय कर देता है उनके बिजनेसेस को। तो ये कौन खरीदेगा? ऑब्वियसली वही इंडस्ट्री वाले खरीदेंगे जिसमें फार्मर्स हो सकते हैं, या फिर जो ऐसे जो फूड प्रोसेसिंग का काम करते हैं, या फिर जो जो डिपेंड करता है कि वहाँ पे स्नो पड़ेगी नहीं पड़ेगी, उससे जिनका बिजनेस अफेक्ट होता है, इनका सप्लाई चेन अफेक्ट होता है, तो वो लोग इस Derivatives को खरीद सकते हैं कि अगर मान लो स्नो का जो पैटर्न है वो डिस्टर्ब होता है तो उनके बिजनेस को लॉस ना हो और वो उसको भी एनीवे मेकअप कर लें। Water Derivatives बेसिकली ये इंडस्ट्री के लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिट रहता है, क्योंकि इंडस्ट्री ऐसी काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज होती है जो वाटर डिपेंडेंट होती है, जैसे पावर प्लांट हो गए, रिफाइनरीज हो गई, ऐसी काफ़ी सारी इंडस्ट्री, केमिकल इंडस्ट्रीज हो गई, क्लॉथ इंडस्ट्रीज हो गई, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हो गई। तो ये वाटर वाटर काफ़ी सारा हेवीली वाटर पर डिपेंडेंट होते हैं। तो अगर वाटर का प्राइस, क्योंकि स्टेट्स को इनको वाटर जो है स्टेट से खरीदना पड़ता है पर क्यूबिक लीटर के फॉर्म में, पर, पर क्यूबिक मीटर के रेट से, तो अगर ये एज्यूमिंग अभी ये दस रुपये अगर पर, पर क्यूबिक मीटर के रेट से अगर खरीद रहे हैं और मान लो वाटर स्केर्सिटी होता है, ये दस का शूटअप करके बीस हो जाता है या फिर तीस हो जाता है, तो इनका तो रॉ मटेरियल का जो है वो सब कॉस्ट से डबल हो चुका है, तो इनका प्रॉफिटेबिलिटी कम होने की जगह इवन नेगेटिव भी जा सकता है। तो इस चीज़ को सिक्योर करने के लिए ये लोग Water Derivatives खरीद लेते हैं, जो भी इनको प्रोवाइड करेगा इससे। तो इससे क्या होगा, इनको एक सिक्योरिटी रहेगी कि हाँ हमारा फाइनेंशियल एटलीस्ट इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, क्योंकि कम होने का तो चांस ही नहीं है। हो सकता है किसी दिन एक्सेस Rainfall अगर हो गया, फ्लड वगैरह जैसी सिचुएशन हो गई तो वाटर, बट वो बहुत रेयर कंडीशन है। तो इस तरीके के भी Derivatives मार्केट में अवेलेबल है। अब अगर हम जो नेक्स्ट है हमारा, यह काफ़ी, ये भी काफ़ी पॉपुलर हो चुका है, फ्लाइट, जो Freight Derivatives है, मतलब इसमें शिपिंग और एयर फ्राइट दोनों आता है। जो भी हम माल ले जाते हैं समुद्र के रास्ते से या फिर जो एयर ट्रेवल से, वो उस तरीके के जो फ्लाइट्स होते हैं उनका डेरिवेटिव्स। अब ये क्यों होता है? अगर मान लो कोई ये किस टाइम पे ये कौन खरीदेगा? ऑब्वियसली शिपिंग इंडस्ट्री में जो भी उसके स्टेक होल्डर्स है उनके लिए यह खरीदना बेनिफिशियल होता है। अब किस केस में यह सबसे ज़्यादा इफेक्ट होगा? जियोपॉलिटिकल टेंशन्स के केस में हो सकता है, या फिर कोई नेचर कैलामिटीज के फॉर्म में हो सकता है। मान लो किसी रूट, सी रूट में अगर हैरी हरिकेन आ रहा है, या फिर किसी सी रूट में कोई भी समुद्र में अगर डिस्टर्बेंस क्रिएटेड हो चुका है, या फिर एयर ट्रेवल नहीं हो पा रहा है, तो उस केस में जो अल्टरनेट रूट है उसका प्राइस भी बढ़, बढ़, बढ़ जाएगा और साथ ही साथ वो रूट भी बहुत कंजेस्टेड हो जाएगा। तो इस चीज, इस तरीके की सिचुएशन और अनकंडीशनल जो बिजनेस में लॉस होने वाला है उसको प्रिजर्व करने के लिए, उसको बचाने के लिए ये लोग इस तरह के डेरिवेटिव्स खरीद लेते हैं, जिससे कि इनको जो इनका फाइनेंशियल्स है उसको मैनेज करना ईजी हो जाता है। Payroll derivatives, <laughs> यह सुन के काफी अजीब लगेगा। Payroll, yes it is existing in USA specially. अब जो ये दोनों तरह से, ये बेसिकली हम एम्प्लॉयर की साइड से बात कर रहे हैं, मतलब एक कंपनी ए, ए है, अगर उसने किसी एक्स वाई जेड को जॉब पे रखा है, तो अब ये जो लेबर, ये तो एक तरीके से लेबर ही हो गया, तो जो लेबर कॉस्ट है उसको सर्टेन रखना है कि कल को, अब जैसे कि आईटी कंपनीज है, अभी रिसेंटली इंडिया में आईटी जो कंपनीज है इन लोगों ने अन मतलब डिसप्रोपोर्शनेटली उन्होंने इनकी सैलरी हाइक करी है, तो इससे जो लोड आया है वो कंपनी के बैलेंस शीट पर आया है। तो उस चीज से बचने के लिए कंपनी Payroll derivatives खरीद लेती है कि कल को अगर हमको हाइक देना भी पड़ा तो हम एटलीस्ट उस डेरिवेटिव्स से जो हमारा प्रॉफिट होगा उससे इसको मेकअप कर लेंगे। तो ये रियल सिनेरियो में होता है। ऐसा क्यों होता है? मान लो किसी अगर टेक्निकल या फिर स्पेसिफिक जॉब जो इसमें स्किल रिक्वायर्ड है उस तरह की मैन पावर अगर काफ़ी कम है, या फिर कोई गवर्नमेंट ऐसा लॉ पास कर देती है, या फिर जियोपॉलिटिकल टेंशन अगर क्रिएट हो जाता है, तो ऐसे में सडनली जो लेबर कॉस्ट है वो शूट होने का, शूट अप होने का चांस होता है। तो उससे बचने के लिए कंपनी इस तरीके लेती है। और ये रियल एग्जाम्पल हमने अभी देखा ही है रिसेंट जस्ट आफ्टर कोविड। जो नेक्स्ट है वो है credit swap, credit default swap. इस केस में भी मतलब इसमें ये बेसिकली जो इस तरीके का जो डेरिवेटिव्स होता है ये बैंक्स या फिर जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट होते हैं उनके लिए रहता है। यह दो पार्टी के बीच में होता है, जिसमें एक पार्टी एग्री करती है पे करने के लिए और दूसरी पार्टी या फिर जो भी कंपनी रहती है वो मतलब उसको रिसीव करेगी ऑब्वियसली। अगर उसमें से कोई डिफॉल्ट करेगा तो वो डिफॉल्ट ना करे, अगर वो डिफॉल्ट करता है तो जो जिसने डेरिवेटिव खरीदा है वो उसके, उसको अपने लॉस को मेकअप कर सकता है उस डेरिवेटिव की कॉस्ट से। अगर वो नहीं होता डिफॉल्ट तो जो प्रीमियम उसने पे किया है वो एनीवे लैप्स हो जाएगा। तो ये थे कुछ अनकन्वेंशनल Non-Traditional Derivatives जो मार्केट में अवेलेबल है। साथ ही साथ कुछ और डेरिवेटिव्स भी है, जैसे टेम्परेचर डेरिवेटिव्स, ये भी डेरिवेटिव्स है जो आने वाले टाइम में काफ़ी आप प्रैक्टिकल हम देख सकते हैं कि क्योंकि किसी भी सर्टेन एरिया का टेम्परेचर, अगर सपोज यहाँ का टेम्परेचर हम समर में 49 एज्यूम करते हैं या फिर एज्यूमिंग 42 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो इससे लिंक, इसको रेफरेंस मान के अगर इसके ऊपर टेम्परेचर जाता है तो अलग और इसके नीचे जाता है तो, तो अगर इसके ऊपर रहता है एक सर्टेन पीरियड में, एज्यूमिंग मार्च अप्रैल में, मार्च अप्रैल में अगर 42 से ऊपर जाता है तो इस चीज़ को लेके ट्रेडिंग की जा सकती है, और अगर 42 से नीचे जाता है तो इस चीज़ को ट्रेडिंग की जाती है। क्यों? क्योंकि यह भी डायरेक्टली अफेक्ट करेगा इससे जो डाउन स्ट्रीम, इसको कौन खरीदेगा, जो कि टेम्परेचर से डिपेंड, जैसे कि कोल्ड स्टोरेज और जो आइसक्रीम मैन्युफैक्चरिंग हो गया, या फिर जो पेरिशेबल आइटम्स का जो जो परचे, जो होलसेलर है या फिर जो मैन्युफैक्चरर है या फिर जो क्रिएटर्स है, तो उस तरीके की जो ट्रेडर्स या फिर जो बिजनेसमैन है वो इस तरीके के derivatives में काफ़ी इंटरेस्टेड रहेंगे, क्योंकि इस टेम्परेचर बढ़ने से, एक एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ने से उनके जो रॉ मटेरियल है या फिर जो उनका फाइनिश फिनिश्ड प्रोडक्ट है उनका कॉस्ट बहुत ज़्यादा ही वेरी करता है। तो इस तरीके के भी derivatives मार्केट में आ सकते हैं। तो ये था मेरा वीडियो Non-Traditional Derivatives के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.